फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे YouTube चैनल sabkesab पर। आज के इस Photoshop के ट्यूटोरियल में हम लोग सीखेंगे कोई भी नॉर्मल photo को spotlight photo में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। जैसा कि आप इस photo को देख रहे हैं, इसमें जो ये इमेज है इसको मैं फोकस करना चाहता हूं, यानी इस पे spotlight इफेक्ट डालना चाहता हूं। देखिए कैसे आप कर सकते हैं, सिर्फ दो तीन मिनट में आसानी से इस इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ आएंगे एडजस्टमेंट लेयर पर, यहाँ से यूज करेंगे कर्व और उसके बाद इसे कर देंगे डाउन ऐसे, और उसके बाद आप इसे कट कर लीजिए। अब आप यहाँ ब्रश टूल में जाएंगे, हार्डनेस को 100% रखेंगे, साइज को आप थोड़ा बड़ा कर सकते हैं, ऑलमोस्ट 1000 के आसपास रखेंगे। जैसी इमेज होगी वैसे आप साइज को बड़ा छोटा कर सकते हैं। मोड नॉर्मल होना चाहिए, ओपेसिटी 100%, फ्लो भी 100% होना चाहिए। अब उसके बाद आप यहाँ पर आकर क्लिक करें इस तरह से। अब आप आ जाएं मूव टूल पर, कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करेंगे और यहाँ पर क्लिक करके ड्रैग करेंगे नीचे, ऑल्ट प्रेस करके, तो नीचे और ऊपर बराबर हो जाएगा ऐसे। अब आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं जहाँ पर चाहते हैं वहाँ पर, जैसे मैं ये एडजस्ट करना चाहता हूँ ऐसे। इसको अगर दूर तक फैलाना चाहते हैं तो ऑल्ट प्रेस करके फैला सकते हैं। अब उसके बाद इसे एडजस्ट करने के लिए राइट क्लिक कीजिए और इसके अंदर पर्सपेक्टिव और डिस्टॉर्ट कुछ भी यूज़ करके आप एडजस्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं डिस्टॉर्ट यूज़ करूंगा और यहाँ से इसे अंदर करेंगे थोड़ा, इसे भी अंदर करेंगे और बाहर के हिस्से को बड़ा करके रखेंगे ऐसे। ये देखिए हमने इस तरह से फोकस बना दिया। अब उसके बाद यहाँ से ओके कर लेते हैं। अब इसे फिक्स कर लेने के बाद आपको जाना है विंडो में और यहाँ से ओपन करना है प्रॉपर्टीज़, यानी आपने जो एडजस्टमेंट लेयर में कर्व यूज़ किया था उसी की प्रॉपर्टी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ प्रॉपर्टी पर क्लिक करना है, यानी मास्क वाली प्रॉपर्टी पर, और यहाँ से फेदर को ऐड करना है। फेदर ऐड करेंगे तो देखिए क्या होगा, ये इस तरह से ब्लर हो जाएगा। फेदर को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना चाहिए, थोड़ा बढ़ाकर ही रखेंगे ताकि देखने में ये अच्छा लगे इस तरह से। और यहाँ से मैं बंद कर देता हूँ। अब उसके बाद इसकी एक कॉपी करेंगे कंट्रोल जे से। कॉपी करने के बाद आप इस लेयर मास्क में जो कलर यूज़ किया है इसको इन्वर्स करेंगे। इन्वर्स करने के लिए कंट्रोल आई प्रेस करेंगे, ये इन्वर्स हो गया। अब उसके बाद इस कर्व के एडजस्टमेंट पर यहाँ डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप रीसेट कर लेंगे। रीसेट करने के बाद इसके लाइट को थोड़ा सा बढ़ा लीजिए आप ऐसे, जितनी लाइट चाहिए आप उतनी लाइट यहाँ से बढ़ा सकते हैं और यहाँ से आप बंद कर लीजिए। अब उसके बाद आप इस पर डबल क्लिक करके यहाँ से थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए अंडरलाइंग लेयर, इससे ये स्मूथ हो जाएगा। इसे आप ब्रेक करके ऑल्ट प्रेस करके हमने ब्रेक किया और इन दोनों को अलग कर दिया इस तरह से। यहाँ पर आप जो लाइट और डार्कनेस देख रहे हैं इन दोनों के बीच का स्मूथनेस ये मैनेज करता है, तो आप यहाँ से स्मूथ मैनेज कर लीजिए और उसके बाद ओके कर लीजिए।
अब उसके बाद अगर यहाँ पर लाइट कुछ ज़्यादा पड़ रही है तो ब्रश टूल सेलेक्ट करेंगे, ब्लैक कलर को ऊपर रखेंगे, यहाँ से हार्डनेस को ज़ीरो परसेंट करके फ्लो को कम करेंगे और इस मास्क वाले थंबनेल को सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसे थोड़ा कम कर सकते हैं। जूम करके देखें, यहाँ पर थोड़ा आप कम कर सकते हैं। अगर लाइट बहुत ज़्यादा हो रही है तब आप कम कर लें, अगर आपको लग रहा है कि ठीक है तो चलेगा। अब आप देखेंगे इसी इमेज को बिफोर आफ्टर, ये देखिए before and after, before and after. ये तो बहुत ही सिंपल ट्रिक था जिससे आप spotlight इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप spotlight को अच्छे से सीखना चाहते हैं, Photoshop को अच्छे से सीखना चाहते हैं, तो आप मेरे प्रीमियम क्लास में आइए, वहां पर आपको ये सारी चीज़ें डिटेल्स में मिलेंगी। अभी लॉकडाउन की वजह से ये 50% डिस्काउंट में चल रहा है, तो आप आज ही कॉल कीजिए और ज्वाइन कीजिए। मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें मुझे कॉल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक कर दिया करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.